युहन्ना रचित सुसमचार पंदरवा अध्याए आप से नहीं फल सकती वैसे ही तुम भी यदि मुझ में बने न रहो तो नहीं फल सकते मैं दाखलता हूँ तुम डालिया हो जो मुझ में बना रहता है और मैं उसमें वैं बहुत फल फलता है क्योंकि मुझ से अलग होकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते यदि कोई मुझ में बना न रहे तो वे डाली की नाई फेंक दिया जाता और सूख जाता है और लोग उन्हें बटोर कर आग में जोक देते हैं और वे जल जाती है यदि तुम मुझ में बने रहो और मेरी बातें तुम में बनी रहें तो जो चाहो मांगो और वे तुम्हारे मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ, तब ही तुम मेरे चेले ठहरोगे। जैसा पिता ने मुझसे प्रेम रखा, वैसा ही मैंने तुम से प्रेम रखा, मेरे प्रेम में बने रहो। यदि तुम मेरे आग्याओं को मानोगे, तुम मेरे प्रेम में बने रहोगे, जैसा कि मैंने अपने पिता की आग्याओं को माना है और उसके प्रेम में बना रहता हूँ। मैंने ये बातें तुम से इसलिए कहीं है कि मेरा आनंद तुम में बना रहे और तुम्हारा आनंद प अपना प्राण दे, जो कुछ मैं तुम्हें आग्या देता हूँ, यदि उसे करो, तो तुम मेरे मित्र हो, अब से मैं तुम्हें दास न कहूंगा, क्योंकि दास नहीं जानता कि उसका स्वामी क्या करता है, परंतु मैंने तुम्हें मित्र कहा है, क्योंकि मैंने जो बातें अ ताकि तुम जाकर फल लाओ और तुमारा फल बना रहे कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो वह तुम्हें दे। इन बातों की आग्या मैं तुम्हें इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। यदि संसार तुम से बैर रखता है तो तुम जानते हो कि उसने तुम से पहले मुझसे भी बैर रखा। यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रीती रखता। परन्तु इस कारण कि तुम संसार के नहीं बरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है इसलिए संस जो बात मैंने तुमसे कही थी, कि दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता, उसको याद रखो, यदि उन्होंने मुझे सताया, तो तुम्हें भी सताएंगे, यदि उन्होंने मेरी बात मानी, तो तुम्हारी भी मानेंगे, परंतु यह सब कुछ, वे मेरे नाम के कारण जोकि वे मेरे भेजने वाले को नहीं जानते, यदि मैं ना आता, और उनसे बातें ना करता, तो वे पापी न ठैरते, परंतु अब उन्हें उनके पाप के लिए कोई बहाना नहीं, जो मुझ से बैर रखता है, वे मेरे पिता से भी बैर रखता है, यदि मैं उन्होंने वे मुझे और मेरे पिता दोनों को देखा और दोनों से बैर किया, और यह इसलिए हुआ कि वे वचन पूरा हो, जो उनकी विवस्था में लिखा है, कि उन्होंने मुझ से वियर्थ बैर किया, परंतु जब वे सहायक आएगा, जिसे मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से अत्यका आत्मा, जो पिता की ओर से निकलता है, तो वे है मेरी गवाही देगा, और तुम भी गवाह हो, क्योंकि तुम आरम से मेरे साथ रहे हो.